गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो सब? बढ़िया। चलो, तो क्या कर रहे थे हम? सेट, है ना? तो आया सबको समझ? यस, ग्रेट। चलो अच्छी बात है। तो देखो क्या क्या पढ़ा हमने सेट में, एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। सेट क्या होता है बताओ फटाफट। Set a well defined collection of objects, right? कि एक वेल डिफाइंड कलेक्शन को हम क्या बोलते हैं? सेट। ठीक है, ओके। वेल डिफाइंड से मतलब क्लियर है? यस, वेल डिफाइंड का मतलब you are hundred percent sure whether a particular element belongs to your collection और नॉट। मतलब कोई पर्टिकुलर एलिमेंट आपकी कलेक्शन में आए या ना आए, आप उसके बारे में श्योर होने चाहिए। मतलब आने के बारे में भी श्योर होने चाहिए और ना आने के बारे में भी। ये हमने पढ़ा, ठीक है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। ओके, फिर हमने दो फॉर्म पढ़ी थी कि किसी भी सेट को रिप्रेजेंट करने के दो तरीके होते हैं। तो बताओ फटाफट कौन कौन से। First one is roster form या फिर टेबुलर फॉर्म। तो इसमें करते क्या है, हर एक एलिमेंट को अलग अलग लिख देंगे, राइट। और दूसरी फॉर्म कौन सी है, set builder form. Set builder form में क्या करते हैं, एक्स सच दैट, फिर कुछ ऐसा कि केवल वो एलिमेंट उसको सेटिस्फाई करे, उसको छोड़ के सिंगल एलिमेंट भी उसको सेटिस्फाई ना करे, राइट। इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो वो प्रॉपर्टी आपकी कुछ भी हो सकती है, बस कुछ ऐसा लिखना है कि वो एलिमेंट ही उसको सेटिस्फाई करे, बाकी सिंगल एलिमेंट भी उसको सेटिस्फाई ना कर दे, राइट। ठीक है, ये तो हमें समझ आ गया। ओके, फिर हमने कुछ टाइप्स ऑफ सेट पढ़े थे, कौन कौन से? First one is finite set. Finite set कौन से होते हैं? जिनमें फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट हो। इनफाइनाइट सेट कौन से होते हैं? जिसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट हो, राइट। फिर नल सेट, नल सेट क्या होता है? जिसमें कुछ भी ना हो। और सिंगलटन सेट जिसमें सिंगल एलिमेंट हो, राइट। और equivalent set, same number of element but element same हो, ये जरूरी नहीं है। और इक्वल सेट कौन से होते हैं? Same number of element and same element, right. ठीक है, तो ये इतना क्लियर है सभी को। तो एक बार इस पे बेस्ड क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए, फर्स्ट है write the solution set of the equation x square plus x minus two equal to zero. इसको हमें लिखना है रोस्टर फॉर्म में, ठीक है। तो देखो रोस्टर फॉर्म, रोस्टर फॉर्म कौन सी होती है? हर एक एलिमेंट अलग अलग, राइट। अब मैम ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन नजर आ रही है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कैसे सॉल्व करें? तो देखो आपको आता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना, करते हैं क्या, x square plus x minus two, इसके रूट फाइंड आउट कर लो। तो रूट फाइंड आउट करने के हमने डिफरेंट डिफरेंट मेथड पढ़े हुए हैं क्लास टेंथ में। कौन कौन से method? First by factorization method, second using formula, right. तो किसी भी मेथड से आप फाइंड आउट करो। तो एक बार देख लेते हैं। फैक्टर किए माइनस टू के फैक्टर, ऐसे फैक्टर की ऐड करके पॉजिटिव एक्स पॉजिटिव वन आ जाए, तो बताओ क्या बनेंगे? टू एंड माइनस वन। तो देखो इनको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? माइनस टू, ऐड करोगे तो क्या आएगा? पॉजिटिव वन, राइट। ठीक है, अब देखो ये क्या बना, x square plus two x minus x minus two, ठीक है, फैक्टर कर दिए। अब देखो स्टार्टिंग दो values, x common x plus two, इधर से negative sign common x plus two, इन दोनों वैल्यूज से देखना क्या कॉमन आ रहा है, x प्लस टू कॉमन, क्या बचा x माइनस वन, तो ये वैल्यू इक्वल टू जीरो। यहां तक सबको क्लियर है? ओके। अब देखो दो फैक्टर की मल्टीप्लाई जीरो, इसका मतलब क्या है, फर्स्ट भी जीरो हो सकता है, सेकंड भी जीरो हो सकता है। तो फर्स्ट अगर मैं जीरो ले लूं तो यहां से देखो x की वैल्यू क्या आई, माइनस टू। सेकंड वन को अगर मैं जीरो ले लूं तो यहां से देखो x की वैल्यू क्या आई, वन। यानी कि इसमें दो एलिमेंट है, कौन कौन से, वन एंड माइनस टू। तो हमें इसको रोस्टर फॉर्म में लिखना था। रोस्टर फॉर्म मतलब सेट की फॉर्म, लेकिन हर एक एलिमेंट अलग अलग। अब इसमें कितने एलिमेंट आए मैम, दो एलिमेंट, कौन कौन से, वन एंड माइनस टू। तो ये इसमें लिखते हैं, तो ए सेट में कौन कौन सी वैल्यू आ रही है, one and minus two. Done, ठीक है, क्लियर है सभी को? ओके, नोट कर लीजिए साथ के साथ। देखो एक तो हो गया ये मेथड, इसको बोलते हैं फैक्टराइजेशन मेथड। दूसरा मेथड है अपने पास यूजिंग फॉर्मूला। अब हम फॉर्मूला की हेल्प से भी कर सकते हैं। अब फॉर्मूला की हेल्प से कैसे? फॉर्मूला की हेल्प से, फॉर्मूला है minus b plus minus root b square minus four a c divide by two a, ठीक है, तो ये फॉर्मूला है अपने पास। अब देखो इसमें माइनस बी, ए की वैल्यू कितनी है? वन, बी की वैल्यू वन, सी की वैल्यू माइनस टू। ठीक है, ए होता है क्या? एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, यानी कि एक्स के साथ जो है। बी होता है एक्स का कोफिशिएंट, मींस एक्स के साथ जो वैल्यू दे रखी है, और सी हो गया आपका कांस्टेंट टर्म। ठीक है, अब फटाफट पुट करो, मेरे साथ साथ करो। Minus one plus minus under root b square minus four a c divide by two a. ठीक है, यहां तक क्लियर है सभी को? ओके, अब देखो सॉल्व करके क्या आ रहा है, minus one plus minus root one plus four into two eight divide by two, तो minus one plus minus root nine by two, मतलब minus one plus three and minus one minus three. तो देखो नाइन का अंडर रूट थ्री एक बार पॉजिटिव साइन के साथ लेंगे और एक बार नेगेटिव साइन के साथ। तो देखो ये क्या बना, माइनस वन प्लस थ्री कितना, टू, टू बाई टू कितना, वन। तो पहली वैल्यू क्या आ गई, वन। दूसरी वैल्यू देखो क्या आ रही है, minus one minus three minus four divide by two कितना आया, माइनस टू। तो देखो यहां से भी यही दोनों वैल्यू आ रही है ना, तो इन दोनों में से किसी भी मेथड से आप करो, दोनों ही मेथड ठीक है। बात समझ आ रही है? ठीक है, तो ये हमारा कौन सी फॉर्म हो गई, रोस्टर फॉर्म। क्लियर है सभी को? ओके, नोट कर लीजिए फटाफट। डन, चलिए आगे बढ़ते हैं। राइट द सेट। अब हमको क्या लिखना है, सेट। कौन सी फॉर्म दे रखी है, सेट बिल्डर फॉर्म। कैसे पता चला मैम, इधर क्या दे रखा है, x such that x is a positive integer. X क्या है, पॉजिटिव इंटीजर। पॉजिटिव इंटीजर का मतलब क्या बताया था, फटाफट सबकी आवाज, नेचुरल नंबर। पॉजिटिव इंटीजर मतलब नेचुरल नंबर। और नेचुरल नंबर बताना कहां से शुरू होते हैं, one two three up to so on infinity. And x square less than forty, कि एक्स का स्क्वायर फोर्टी से लेस हो।
अब मुझे बताओ वन, वन का स्क्वायर कितना बनेगा? वन, फोर्टी से लेस है? Yes, okay. Next value two, two का स्क्वायर कितना? फोर, फोर क्या फोर्टी से लेस है? यस, तो हम ये ले लेंगे। Next one is three, three square कितना? Nine, nine less than forty, yes, ये भी लेंगे। फोर, फोर स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन ये भी आ जाएगा। Five square twenty five, six square thirty six, seven square forty nine. तो बताओ क्या फोर्टी नाइन लेस देन फोर्टी है? नहीं है, है ना? तो मीन्स सेवन इसमें नहीं आएगा, ठीक है। तो देखो इसने क्या बोला था हमें, इसने बोला था कि इसमें लिखो x, मतलब एलिमेंट अपने किसके आएंगे? X के आएंगे, और वो कैसे होने चाहिए? पॉजिटिव। पॉजिटिव इंटीजर मतलब नेचुरल नंबर। तो नेचुरल नंबर कहां से शुरू हुए? वन से, ठीक है। लेकिन उनका स्क्वायर किससे छोटा होना चाहिए? फोर्टी से। तो ध्यान देना इस बात को, ध्यान से सुनना। X square less than forty. अब कई स्टूडेंट ऐसे सोचते हैं कि x का स्क्वायर लेस देन फोर्टी बोला है तो यहाँ पे आना चाहिए वन फोर नाइन सिक्सटीन। नहीं, अपने को क्या लेना है, यहां जो वैल्यू है वो लेते हैं, ठीक है। तो यहां देखो x, x आएगा, वो तो one square two square three square, x की वैल्यू तो टू है ना, x की वैल्यू तो थ्री है ना, तो ये वाली वैल्यू कंसीडर करेंगे। तो इस बात का ध्यान रखना कि इस सेट में कौन कौन सी वैल्यू आएगी, x सच दैट, तब x जो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा ना वो वैल्यू आएगी, ना कि x स्क्वायर x क्यूब या कुछ भी मर्जी दे रखा हो, ठीक है। क्लियर है सभी को? तो ये अपनी कौन सी फॉर्म हो गई, रोस्टर फॉर्म। रोस्टर फॉर्म मतलब हर एक एलिमेंट को हमने अलग अलग लिख दिया, ठीक है। डन, क्लियर सभी को? ओके, आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट है write the set one four nine sixteen twenty five in set builder form. अब देखो सेट बिल्डर फॉर्म आते माइंड में क्या आया मैम, हमें क्या लिखना है, x सच दैट, फिर कुछ ऐसा कि केवल ये एलिमेंट उनको सेटिस्फाई करे, इनको छोड़ के सिंगल एलिमेंट भी उसको सेटिस्फाई ना करे। और सेट बिल्डर फॉर्म में हम अपनी कोई भी लैंग्वेज यूज कर सकते हैं, राइट, ठीक है। तो देखो अपने को क्या लिखना है, a, a equal to x, X के आगे क्या? सच दैट, ठीक है। अब बताओ ये आपको क्या नजर आ रहा है? 1, 4, 9, 16, 25 एंड सो ऑन, मतलब स्क्वायर है ना, इतना तो क्लियर है ना। देखो ये कितना है, 2 स्क्वायर, ये 3 स्क्वायर, 4 स्क्वायर, 5 स्क्वायर। लेकिन ये जो 1 2 3 है ये सब आपके क्या है? नेचुरल नंबर है ना, पॉजिटिव इंटीजर भी बोल सकते हो, राइट। तो देखो x such that x equal to n square, n lies, n is a natural number. एक सेकेंड, यहाँ n क्या है? N is a natural number, natural number, right. Clear है सभी को? तो x, x क्या है? N स्क्वायर, और n क्या है? एक नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर कहां से शुरू होंगे? 1 2 3। तो देखो इसमें जब आप 1 पुट करोगे तो 1 का स्क्वायर क्या बना? 1, 2 का स्क्वायर क्या बना? 4। तो अपन देखो x की वैल्यू यही लिख रहे हैं ना, 4 है, x तो 4 है ना। जब अब मैंने 3 पुट किया, 3 स्क्वायर क्या? 9, तो 9 अपना क्या है? X ही तो है ना। तो बात समझ आ रही है? तो अपने को कुछ ऐसा लिखना है कि जो x की वैल्यू है ना वो ये एलिमेंट बने। क्लियर? डन। अच्छा, अब देखो 3 डॉट लगाए हुए आगे, इन 3 डॉट का मतलब क्या है? ये वैल्यू इनफाइनाइट तक जा रही है, ठीक है, क्लियर? ओके, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है write the set 1 by 2, 2 by 3 and so on. किस फॉर्म में लिखना है? सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है। अब मुझे बताओ सेट बिल्डर फॉर्म मतलब क्या आएगा? X सच दैट, फिर कुछ ऐसा कि ये एलिमेंट उसको सेटिस्फाई करे। तो बनाओ मेरे साथ साथ फटाफट, सबके हाथ चलने चाहिए। इसको ए सेट कंसीडर कर लेते हैं। तो बताओ, सोचो, फटाफट बताओ। X such that x equal to, आपको ये वैल्यू कैसी नजर आ रही है? मैम फ्रैक्शन में नजर आ रही है, तो अपने को भी क्या बनाना है? फ्रैक्शन बनाना है, लेकिन कैसा? दो कॉन्सिक्यूटिव वैल्यू का। कॉन्सिक्यूटिव मतलब लगातार, जैसे 1 2 2 3 3 4 एंड सो ऑन। तो बताओ ऊपर मैं क्या लिख दूं? N, डिवाइड में क्या लिखूं? N प्लस 1, है ना। ऊपर जो भी वैल्यू है उससे एक वैल्यू ज्यादा डिवाइड में है। लेकिन ये जो n है वो क्या है? वो एक नेचुरल नंबर है, या फिर आप इसको एक पॉजिटिव इंटीजर भी बोल सकते हो, ठीक है। अब यहां तक तो बात समझ आ गई, लेकिन यहां जो n की वैल्यू है वो मुझे बताओ, 1 से लेके 6 तक लाई करेगी, है ना। देखो मैक्सिमम जब आप इसमें n 1 पुट करेंगे, ठीक है, तो 1 पुट करो तो x की वैल्यू देखो क्या आया, 1 बाई टू, ठीक है। अब n की वैल्यू 2 पुट करो तो 2 पुट करोगे क्या आएगा, 2 बाई थ्री, ठीक है। सिमिलरली जब आप 6 पुट करोगे, n की वैल्यू 6 पुट की आपने, तो मुझे बताओ क्या आया, 6 बाई सेवन। अब देखो इससे बड़े वैल्यू पॉसिबल है नहीं, तो केवल यही वाले एलिमेंट आ रहे हैं ना, तो आ रही बात समझ। तो कुछ भी मर्जी लिखें, लेकिन कुछ ऐसा कि केवल ये एलिमेंट उसको सेटिस्फाई करे। अगर मान लिया मैं इधर कुछ और लिख देती, कुछ और कैसे, जैसे 7 तक लिख देती, तो बताओ ये तो गड़बड़ हो जाता ना, क्योंकि हमें तो लगता है इसमें तो 7 है, लेकिन देखो रिलेशन क्या है, x equal to n by n plus one, तो यहाँ 7 पुट कर देते तो ये 7 बाई एट बन जाता, तो वो तो इस सेट का एलिमेंट नहीं बनता ना, तो गड़बड़ हो जाता। तो आ रही है बात समझ? तो अपने को ऐसा कुछ लिखना है कि केवल ये एलिमेंट उसको सेटिस्फाई करे। डन, क्लियर? बढ़े आगे, चलिए next, match each of the set on the left described in the roster form. हमको ये किस फॉर्म में लिखना है? रोस्टर फॉर्म में, मतलब लेफ्ट साइड जो है वो रोस्टर फॉर्म में गिवन है। With the same set on the right, right में भी सेम वही सेट है लेकिन सेट बिल्डर फॉर्म में, लेकिन अपने को मैच करना है कौन किससे मैच कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले काम जो अपनी राइट साइड वैल्यू है एक बार चेक कर लेते हैं उसमें एलिमेंट कौन कौन से है। तो बनाओ फटाफट, फटाफट बनाओ। ए सेट बताओ क्या क्या आएगा। X such that x is positive integer. Positive integer से मतलब natural number, right? And is it divisor of 18? 18 के डिवाइजर, तो बताओ 18 के डिवाइजर क्या क्या बनेंगे फटाफट। 1 बन जाएगा, यस, 2, 3, है ना, 3 इंटू 6, नेक्स्ट 4, नो, 5, नहीं, 6, nine and eighteen. ठीक है, ए सेट क्लियर है सभी को? आ गए सारे एलिमेंट, डन, ओके। अब बी सेट देखिए, बी सेट क्या है? X सच दैट x क्या है? एक इंटीजर। ध्यान देना इस वर्डिंग पे, यहां इसने वर्ड यूज किया इंटीजर। इंटीजर से मतलब, इंटीजर से मतलब माइनस इंफिनिटी से minus two, minus one, zero, one, two up to so on infinity. बात समझ आ रही है? इंटीजर कोई भी वैल्यू हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है और जीरो भी हो सकती है। ठीक, अब इसने बोला x square minus nine zero होना चाहिए। अब मुझे बताओ x square minus nine zero, इसका मतलब क्या? एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या? नाइन। जब हम स्क्वायर हटाते हैं तो प्लस माइनस दोनों साइन आते हैं, तो बताओ फटाफट एक्स की वैल्यू कितनी है? Plus minus three. Clear, done, okay. तो बताओ इसमें कौन कौन सी वैल्यू आई? एक तो थ्री आ गया और एक माइनस थ्री। डन, क्लियर है बी सभी का? ओके, नेक्स्ट बनाओ फटाफट C, x such that x is an integer. Again देखो क्या वैल्यू यूज कर रहा है, क्या वर्डिंग यूज कर रहा है? इंटीजर। तो मैम हमें इंटीजर का मतलब पता है क्या? माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी कोई भी वैल्यू हो सकती है, नेगेटिव, पॉजिटिव, जीरो भी। अब क्या रिलेशन सेटिस्फाई कर रहा है? X प्लस वन वन के इक्वल हो। ठीक है, अब देखो वन को उस तरफ लेके गए, पॉजिटिव साइन उस तरफ जाके नेगेटिव, तो बताओ वन माइनस वन क्या? जीरो। अब मुझे बताओ फटाफट x की वैल्यू कितनी आ गई? जीरो। तो अपने को यहां लिखना क्या था? X की वैल्यूज ना, तो बताओ x की वैल्यू क्या आई? जीरो। मतलब इस सेट में हमारा क्या आया? जीरो। अच्छा एक बात और बताओ, क्या ये जो जीरो आया है ये क्या ये मेरा नल सेट है? नहीं, क्योंकि देखो जीरो एक एलिमेंट है, ये एक सिंगलटन सेट बन गया। ठीक है, आ रही है बात समझ? ओके, नेक्स्ट देखिए डी क्या कह रहा है? X such that x is a letter of the word principal. अब मैंने क्या बताया था कि अगर आपके वैल्यू रिपीट होती है तो सेट में रिपीटेशन मैटर नहीं करती, मतलब केवल जो डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स है केवल वही लोगे। तो बताओ मुझे फटाफट क्या क्या आएगा? P R I N C, I तो रिपीट हो गया, पी भी रिपीट हो रहा है, ए एल, तो ये हमारी वैल्यूज आ गई। यहां तक बताओ बात समझ आई क्या? ठीक है, ओके। अब फटाफट आप बता सकते हो, बताओ प्रिंसिपल किस सेट से मैच करेगा? D set.
है ना। देखो प्रिंसिपल, तो P R I N C A L, P R I N C A L, ठीक है, ओके। नेक्स्ट देखो जीरो, जीरो कौन से सेट के कॉरस्पॉन्डिंग? सी। वन टू थ्री सिक्स नाइन एटीन, ये किसके कॉरस्पॉन्डिंग? ए। और थ्री माइनस थ्री किसके कॉरस्पॉन्डिंग? बी। डन। चलो समझ आया सभी को? तो बिल्कुल सिंपल था। तो अभी तक तो बस हम यही कर रहे हैं ना कि रोस्टर फॉर्म को सेट बिल्डर में कैसे चेंज करते हैं, सेट बिल्डर को रोस्टर में कैसे चेंज करते हैं, ठीक है। आगे देखिए, इन क्वेश्चंस को भी हमें रोस्टर फॉर्म में चेंज करना है। तो देखो क्या दे रखा है, इनको हमें चेंज करना है रोस्टर फॉर्म में। फर्स्ट है A, A equal to X such that X is an integer. Wording पे ध्यान देना, क्या कह रहा है ये, ये हमें कह रहा है क्या, इंटीजर। इंटीजर से मतलब माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी तक कोई भी वैल्यू, ठीक है। लेकिन एक चीज और देखो, इधर आपको दे रखा है x, x lies between minus three to seven. अब देखो यहां लेस देन इक्वल टू का साइन है, इसका मतलब है माइनस थ्री भी इंक्लूड है। इंटीजर वर्ड दे दिया, इसका मतलब कंप्लीट वैल्यू आएगी one two three minus one minus two minus three zero, मतलब कंप्लीट वैल्यू। ये नहीं कि वैल्यू पॉइंटों में आए आपकी टू पॉइंट थ्री लिख दो या समथिंग कुछ लाइक, ठीक है। अब बताओ क्या क्या आएगा फटाफट, minus three minus two minus one zero one two three four five six. बताओ सेवन लिखो? नहीं, क्योंकि यहाँ स्ट्रिक्टली लेस देन है, मतलब सेवन से छोटा होना चाहिए, सेवन उसमें इंक्लूड नहीं है, ठीक है। चलिए ए सेट बन गया हमारा, डन सभी का, ओके। आगे देखो बी सेट, बी सेट क्या कह रहा है, एक्स सच दैट एक्स क्या है, नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर आते हैं अपने माइंड में क्या आया, one two three up to so on infinity, मतलब अपनी वैल्यू कहां तक जाएगी, इंफिनिटी तक, और वन से स्टार्ट होगी। लेकिन इसने क्या बोला है, लेस देन सिक्स, सिक्स से छोटा होना चाहिए। तो ये मैम आपने बताया है हमें, लेस देन जब हम आता, आ, लेस देन जब भी, भी आता है तो वो वैल्यू हम इंक्लूड नहीं करते हैं। तो यहाँ लेस देन सिक्स है ना, तो सिक्स को इंक्लूड नहीं करेंगे। तो बताओ फटाफट क्या लिखोगे, इसमें हम लिखेंगे one two three four five. Done, okay.
आगे बढ़ते हैं, चलिए देखो नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, बड़ो फटाफट स्टेटमेंट पढ़ा सभी ने? ओके, देखो क्या कह रहे हैं, x such that x is a two digit, देखो क्या बात कर रहा है ये, two digit natural number such that sum of it digit is 8। ठीक है, टू डिजिट का होना चाहिए और सम ऑफ डिजिट कितना होना चाहिए, 8। ठीक है, अब मुझे बताओ 11 से स्टार्ट किया, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17। जब आपने बोला 17 तो देखो 17 में डिजिट का सम कितना आएगा, 7 प्लस 1 कितना, 8, मतलब ये वैल्यू आ जाएगी। नेक्स्ट देखो 17 के बाद जिसमें डिजिट का सम आपका कितना है, 8, तो 26 लिख दूं। नेक्स्ट वैल्यू बताओ, 35, 44, 53, 62, 71 एंड 80, है ना। टू डिजिट है और डिजिट का सम किसके इक्वल है, इनकी डिजिट का सम 8 के इक्वल है। सिंपल, ओके, बन गया सी सेट। आगे देखो डी सेट, डी सेट क्या कह रहा है, एक्स सच दैट एक्स क्या है, प्राइम नंबर। प्राइम नंबर आते माइंड में क्या आया, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 एंड सो ऑन। आगे कह रहे डिवाइजर ऑफ 60, 60 के डिवाइजर भी हो और प्राइम नंबर भी हो, तो बताओ फटाफट क्या क्या आएगा। 2 आ जाएगा, प्राइम नंबर भी है और डिवाइजर ऑफ 60 भी है। 3 बताओ फटाफट, यस, डिवाइजर ऑफ 60 भी है और एक प्राइम नंबर भी है। 5, यस। अब इसके बाद बताओ क्या आएगा, 7, 9, सेवन, सॉरी 9 नहीं, 11, 13, आगे तो कोई आएगा ही नहीं ना, ठीक है। तो इसमें केवल क्या आ गया, 2, 3 एंड 5, क्योंकि हमें प्राइम नंबर चाहिए थे। Done, okay. E set, E set तो मैम हम अपने आप बना लेंगे, तो बना लो, जल्दी करो। Set of all letters in the word trigonometry, तो केवल जो रिपीटेड वैल्यू है वो हमें नहीं लिखनी है, तो लिखो फटाफट, T R I G O N. अब देखो ये ओ, ये रिपीट हो गया, ये हम नहीं लिखेंगे। M E T again repeat, R भी रिपीट, और क्या लिखेंगे, वाई। डन। चलो नेक्स्ट, एफ भी खुद बना सकते हो, बनाओ फटाफट। B E T हाँ, तो ये क्या आ गया? आर। डन, ठीक है, क्लियर है सभी को? यहां तक कोई दिक्कत नहीं? ओके, आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, हमें बताना है कि ये सेट फाइनाइट सेट है या इनफाइनाइट सेट है। ठीक है, क्या बताना है? फाइनाइट है या इनफाइनाइट। तो बताओ मुझे फाइनाइट कब होता है और इनफाइनाइट कब होता है? फाइनाइट मतलब जिनको हमें हम काउंट कर सके और इनफाइनाइट मतलब जिनको हम काउंट ना कर सके। ठीक है, अब देखो x minus one, x minus two equal to zero, दो फैक्टर इक्वल टू जीरो, तो इसका मतलब क्या है? First factor zero, second factor zero या फिर दोनों फैक्टर जीरो। तो बताओ x minus one zero, x minus two zero, तो यहां से x की वैल्यू क्या आ गई? वन, और यहां से x की वैल्यू टू। डन, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सेकेंड पार्ट इसका, x square equal to four. लेकिन देखो वर्डिंग पे ध्यान देना, मैंने क्या बताया था, स्क्वायर जब आपका होता है प्लस माइनस दोनों साइन आते हैं, तो मतलब x की वैल्यू कितना? प्लस माइनस टू। ये बात क्लियर? ठीक है। लेकिन देखो इसने बोला क्या है, x क्या होना चाहिए? एक नेचुरल नंबर होना चाहिए। तो मुझे बताओ क्या ये माइनस टू एक नेचुरल नंबर है? नहीं, ये नेचुरल नंबर कहां से शुरू होते हैं? वन से शुरू होते हैं। मतलब तो इसका क्लियर है कि माइनस टू को हम रिजेक्ट कर देंगे। डन। तो बताओ सेकंड पार्ट का फटाफट आंसर कितना आएगा? इसमें केवल पॉजिटिव टू, यानी कि हमारा सिंगलटन सेट है। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है x। x एक नेचुरल नंबर है and two x minus one equal to zero. ठीक है, तो देखो ये क्या कह रहा है, two x minus one equal to zero. ठीक है, आप बताओ इसको सोल्व करो, वन उधर गया, नेगेटिव वन उधर जाके पॉजिटिव वन, तो बताओ फटाफट x की वैल्यू वन बाय टू। ओके, लेकिन लेकिन इतनी जल्दबाजी मत किया करो। देखो ये कह रहा है x, x क्या है? नेचुरल नंबर है। तो मुझे बताओ क्या वन बाई टू नेचुरल नंबर है? नहीं, नेचुरल नंबर क्या होता है? Complete value one two three up to so on. तो यहां तो गड़बड़ हो गई ना, वन बाई टू आ गया, तो मतलब ये तो नहीं हो सकता पॉसिबल। लेकिन मैम इसकी तो वैल्यू ही एक आई थी और वही पॉसिबल नहीं है, फिर इस सेट में क्या आएगा? तो देखो जब किसी सेट में कुछ भी नहीं होता तो हम क्या लिखते हैं? Empty set. एम्प्टी सेट मतलब फाइव। तो बताओ इसका आंसर क्या आ गया? फाइव। क्लियर है सभी को? ओके, नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट देखिए, x सच दैट x क्या है, एक नेचुरल नंबर है और x एक प्राइम नंबर भी है। आप बताओ प्राइम नंबर कहां से शुरू होंगे? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 एंड सो ऑन। तो 3 डॉट्स लगा के एंड सो ऑन हो जाएगा। डन, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। फिफ्थ देखिए क्या कह रहा है, x सच दैट x क्या हो, नेचुरल नंबर हो और ओड भी हो। तो नेचुरल ऑड नंबर 1, 3, 5, 7 एंड सो ऑन। डन, इनमें तो कोई दिक्कत नहीं थी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है find the pair of equal set. हमें बताना है कि इनमें से कौन से सेट इक्वल सेट है। तो बताओ फटाफट इक्वल सेट के लिए क्या-क्या कंडीशन थी, याद है सभी को? ओके बताओ। फर्स्ट कंडीशन इक्वल सेट के लिए क्या थी? सेम नंबर ऑफ एलिमेंट, है ना। मैं लिख देती हूँ क्या-क्या कंडीशन थी इक्वल सेट के लिए। First condition same number of elements और सेकेंड कंडीशन सेम एलिमेंट्स। ठीक है, तो ये दो कंडीशंस हैं। First one is same number of element and second one is same element. ठीक है, चलो अब देखो find the pair of equal set, ये बोल रहा है हमें बताना है कौन से इक्वल सेट है। तो एक बार इनको पहले सुंदर सुंदर लिख ले, ठीक है। हाँ, पहला काम हम यही करते हैं, इनको सुंदर सुंदर लिख लेते हैं। चलिए ए सेट, ये तो सुंदर सुंदर ही है। ए सेट क्या है? 0। Okay, B set, B set क्या है? X such that x greater than 15, 15 से बड़ा होना चाहिए, यानी कि 16, 17, 18 एंड सो ऑन। लेकिन देखो यहाँ एंड है, यानी कि साइमल्टेनियसली 5 से छोटा होना चाहिए, यानी कि 4, 3, 2। आप मुझे बताओ कोई भी वैल्यू 15 से बड़ी भी हो और 5 से छोटी भी हो, साइमल्टेनियसली पॉसिबल है? Not possible. तो मैम इसमें तो कुछ आया ही नहीं, तो कुछ नहीं आया तो हमें पता है ना कैसे लिखना है, तो लिख दो क्या आएगा, एम्प्टी सेट। वेरी गुड। आगे देखो सी, X such that x minus five equal to zero. तो बताओ फटाफट x की वैल्यू कितना? फाइव। तो इस सेट में क्या आ गया? Five. Very simple. Okay, D set देखो, ये कह रहा है x such that x square equal to twenty five. अब मुझे बताओ स्क्वायर हटाया तो दोनों साइन आएंगे, तो क्या क्या आएगा? Positive five and negative five. Done. Okay, E set देखो, ई कह रहा है इंटीग्रल पॉजिटिव रूट। देखो ध्यान देना, ये क्या कह रहा है? इंटीग्रल पॉजिटिव रूट, यानी कि अपने को केवल पॉजिटिव वैल्यू चाहिए, ठीक है। तो यहां क्या है? एक्स स्क्वायर, यहां वैल्यू है x square minus two x minus fifteen equal to zero. तो देखो इसके दोनों तरीके पता है, कौन कौन से मेथड थे? यस मैम, बिल्कुल अच्छे से आते हैं तो कर दो। यस, क्या कह रहे हैं? X such that x is an integral positive root, ठीक है। अब पॉजिटिव रूट फाइंड आउट करने हैं इस वैल्यू के, कौन सी वैल्यू के? X square minus two x minus fifteen equal to zero, ठीक है। तो फैक्टराइजेशन मेथड से करें, चलो बनाओ फटाफट इसके फैक्टर मेरे साथ साथ। इसके फैक्टर किए माइनस फिफ्टीन, ऐसे फैक्टर ऐड करके माइनस टू आ जाए तो फाइव और थ्री, माइनस का फाइव प्लस का थ्री, तो क्या मैं इसको ऐसा लिख दूं? X square minus five x plus three x minus fifteen. Done, clear, okay. अब देखो स्टार्टिंग दो वैल्यू से क्या कॉमन? एक्स, क्या बचा? एक्स माइनस फाइव। इधर से क्या कॉमन? थ्री, क्या बचा? एक्स माइनस फाइव। इन दोनों वैल्यू से x minus five common, remaining term x plus three, तो हमारे रूट्स आ गए हैं x की वैल्यू फाइव एंड माइनस थ्री, ठीक है। लेकिन, लेकिन क्या, लेकिन ये इसने बोला इंटीग्रल पॉजिटिव रूट, मतलब हमें केवल पॉजिटिव वैल्यू लेनी है। डन, आ गए सारे, ओके। अब जो हमारा मेन काम था, मुद्दे की बात पे आते हैं। देखो मुद्दे की बात क्या थी? Same number of elements and same element अगर है तो उनको हम क्या बोलते हैं? Equal set. हमें क्या चाहिए? इक्वल सेट, राइट। अब बताओ क्या जीरो फाइव के इक्वल होता है? नहीं। फाइव के इक्वल? नहीं। फाइव माइनस फाइव के इक्वल? नहीं। फाइव के इक्वल? नहीं, ठीक है। तो ये जो सी सेट है और ई सेट है, इसके अलावा कुछ और इक्वल नजर आ रहा है? नहीं, तो मतलब हमारे केवल ये दो सेट इक्वल है, C and E। Done, clear है? इक्वल सेट कौन से होते हैं? जिसमें same number of element and same element. अब इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं? वन। इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं? वन। एलिमेंट कौन सा है? फाइव। तो same number of element and same element, तो ये सेट कैसे हो गए हमारे? इक्वल सेट। ठीक है, ओके डन। नेक्स्ट देखो, which of the following sets are equal. हमें बताना है कि इनमें से कौन से इक्वल सेट है। ठीक है, आप मुझे बताओ फटाफट इक्वल कौन से होते हैं? क्लियर है ना सभी को? हाँ, तो बताओ इक्वल सेट वो होते हैं जिसमें same number of element and same element. तो देखो पहले वाले का सेट बनाओ, x such that x is a letter in the word alloy. तो बताओ इसमें क्या आएगा? इसमें आ गया A L O Y। B set बताओ फटाफट क्या आएगा? L O Y A। L repeat तो नहीं लिखोगे ना? ठीक है, अब मुझे बताओ क्या इसमें one two three four number of element बताओ कितने हैं? फोर। इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं? फोर। क्या एलिमेंट भी सेम है क्या? चेक कर लेते हैं। एल सही है, ओ वाई ए, तो यानी कि same element and same number of element. ठीक है, तो मतलब इसमें ए इक्वल टू बी है। डन सभी का? ओके, आगे देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है? ए। ए सेट एन, एन क्या है? इंटीजर, तो मतलब इसमें एन क्या है? Integer. And n square less than, ये है n square less than equal to four, n square four से लेस है। अब एक इंटीग्रल वैल्यू और एन का स्क्वायर लेस देन फोर, तो बताओ क्या क्या आएगा इसमें? इसमें आ जाएगा zero one minus one two minus two, है ना? तो क्योंकि देखो टू का स्क्वायर कितना? फोर, माइनस टू का स्क्वायर फोर, तो फोर तक भी तो वैल्यू इसमें इंक्लूड होगी ना, और इसने इंटीजर बोला है तो नेगेटिव पॉजिटिव सारी वैल्यूज आ जाएंगी। डन।
बी सेट, बी सेट क्या कह रहा है, ये एक्स स्क्वायर है, x square minus three x plus two और एक्स यहां दे रखा है। तो सबसे पहले इसके रूट फाइंड आउट करें। चलो रूट आते हैं सभी को फाइंड आउट करने, करो फटाफट रूट फाइंड आउट करो इसके। X square minus three x plus two equal to zero, करो फाइंड आउट रूट। इसके फैक्टर के x square minus two x minus x plus two, x common, x minus two minus one common, x minus two, तो ये वैल्यू आ गई आपके पास टू और वन। अब बताओ क्या ये दोनों सेट इक्वल है? नहीं, ना ही नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है ना ही सेम एलिमेंट, तो ये सेट हमारे इक्वल सेट नहीं है। सिंपल। चलिए बढ़े आगे, नेक्स्ट है, हमें बताना है कि ये सेट इक्वल सेट है या नहीं है। तो देखो क्या कह रहा था, a equal to two three, B set बताना सॉल्यूशन क्या आया, x square plus five x plus six equal to zero. Factor किए, करो फटाफट इसके फैक्टर। तो ये फैक्टर आ रहे हैं x square, x square plus three x plus two x plus six, x common, x plus three, two common, x plus three, तो x plus three, x plus two, ये वैल्यू इक्वल टू जीरो। तो यहां से x की वैल्यू आ गई minus three and minus two. Done. अच्छा, ये एक बार आपका सिलेबस के लिए तो नहीं है, वैसे बता देती हूँ, नोट कर लीजिए। जब भी ऐसे हमें फैक्टर बनाने होते हैं ना, जैसे ये है x square plus five x plus six, देखो आपको करना क्या है। देखो सिक्स के ऐसे फैक्टर की ऐड करके क्या आ जाए, फाइव। तो देखो फैक्टर क्या बनेंगे, टू एंड थ्री। अब रूट फाइंड आउट करने के लिए क्या करते हैं, इनके साइन चेंज कर देते हैं। तो देखो साइन चेंज किया, पहला काम क्या है, यहां लिख लीजिए, पहला काम साइन चेंज, ठीक है, साइन चेंज कर दिए। दूसरा काम, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट इसमें क्या है, वन, तो एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से डिवाइड, तो मतलब अपना आंसर कितना आ गया सीधा माइनस टू माइनस थ्री, ठीक है। तो आप ऐसे तो फाइंड आउट करते ही हो, है ना, ये अपना ट्रेडिशनल मेथड, तो आप ऐसे भी फाइंड आउट कर सकते हो रूट, पीछे क्वेश्चन का भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। चलो, लेकिन सिलेबस के लिए नहीं है ये, वैसे आपके लिए।
क्योंकि अभी तो आपको पूरा प्रेजेंटेशन देनी पड़ेगी ना, तो पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, तो बताओ यहाँ पर बी सेट बताओ फटाफट क्या आ रहा है। बी सेट, बी सेट आ रहा है माइनस टू माइनस थ्री। अब बताओ क्या ए सेट बी सेट के इक्वल है? नहीं मैम, क्यों नहीं है? क्योंकि मैम यहाँ साइन है पॉजिटिव और यहाँ साइन है नेगेटिव, बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे, मतलब ये सेट हमारे इक्वल सेट नहीं है। ठीक है, आ गई बात समझ। आगे देखते हैं, ए सेट बनाओ सेकंड पार्ट का। ए सेट, ए सेट क्या है? X such that X is a letter in the word follow. अब बताओ फॉलो में जो वैल्यू रिपीट है वो हम नहीं लिखेंगे, तो F, ये हमारा आ गया F O L and W, done. ठीक है, बी सेट बनाओ, Y such that Y is a letter in the word wolf, तो W O L F। ठीक है, अब देखो A और B चेक करें। चलिए बताओ मुझे A सेट में one two three four number of element कितने हैं? फोर। बी सेट में नंबर ऑफ एलिमेंट फोर, मतलब सेम टू सेम। दूसरी कंडीशन क्या थी? सेम एलिमेंट। तो देखो W L O F, यानी कि same element and same number of elements. ठीक है, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई। इसका मतलब क्या मैं ये कह सकती हूँ A equal to B for second part. Done, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, हमें बताना है कि इनमें से कौन कौन से सेट इक्वल सेट है। आप बताओ मुझे इक्वल सेट क्या होता है? इक्वल सेट में क्या होता है? Same number of element and same element. Done. तो बताओ मैच करें? चलिए मैच करते हैं। ए सेट टू फोर एट ट्वेल्व, और किसमें दिखाई दे रहा है? टू फोर एट ट्वेल्व, मैम और तो किसी में नहीं है। Okay, next B set one two three four, one two three four, D set में नजर आ रहा है, तो B and D set are equal set. Next four eight twelve fourteen, और किसी में भी नहीं है, माइनस वन वन। हाँ, ई और जी सेट देखो, one minus one one minus one, order doesn't matter, तो ई किसके इक्वल? जी।
हो गया सभी का? चलिए यहां तक बताओ किसी को कोई दिक्कत? ठीक है, तो अभी तक जितना किया है वो सारा क्लियर हो गया। क्या क्या पढ़ा हमने? सेट की definition, representation of a set दो तरीके हैं, कौन कौन से? Tabular form and set builder form. Okay, फिर हमने कुछ टाइप्स ऑफ सेट पढ़े, कौन कौन से? Finite set, infinite set, null set, singleton set, equal set and equivalent set. Done, यहां तक क्लियर है सभी को? यस, आगे देखते हैं। नेक्स्ट है सबसेट। सबसेट, मैम सेट तो समझ आया, ये सबसेट क्या है? देखो एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। जैसे ये आपका प्यारा सा स्कूल है, ठीक है, मेरी राइटिंग ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है तो आप मैनेज कर लेना, ठीक। आपका प्यारा सा स्कूल है, ये बना दिया हमने स्कूल, ठीक। अब आपके स्कूल में एक आपकी क्लास भी होगी, यहाँ वैसे ही बना लेते हैं कहीं पे, ठीक है, एक आपकी क्लास भी होगी, ठीक है। अब मैंने ए सेट लिखा, set of students in your school, कि आपके स्कूल में जितने भी स्टूडेंट हैं उन सब का एक सेट बना दीजिए, ठीक है, बन जाएगा। ओके, मैंने एक बी सेट लिया, set of students in your class, आपकी क्लास में जितने भी स्टूडेंट हैं ना सबका सेट बना दीजिए, ठीक है। बात समझ आ रही है? हाँ, यहां तक तो बात समझ आ गई कि ए आपने बोला कि जितने भी मेरे स्कूल में स्टूडेंट हैं, मान लिया वन थाउजेंड स्टूडेंट हैं, तो उन सबका एक सेट बना दिया। अब आपकी क्लास में मान लिया फोर्टी स्टूडेंट है, उनका एक सेट बना दिया, ठीक है, ओके, यहां तक तो बात समझ आ गई। तो मैम इसका सबसेट से क्या लेना देना? अभी शांति रखा करो। हाँ देखो, ए सेट है set of student in your school, कि आपके स्कूल में जितने भी स्टूडेंट है सबका सेट बना दिया, ठीक है। अब बी सेट है आपकी क्लास में जितने स्टूडेंट है उन सबका सेट बना दिया। अब मुझे बताओ, क्या जो आपकी क्लास है इस क्लास के सारे के सारे स्टूडेंट क्या इस स्कूल के भी स्टूडेंट होंगे?
डेफिनेटली, है ना। जो स्कूल में पढ़ते हैं एक पर्टिकुलर क्लास के सारे के सारे स्टूडेंट उस स्कूल का भी पार्ट है। डन। तो इसी को क्या बोलते हैं? सबसेट। आ रही है बात समझ कि सबसेट क्या हुआ? इसको मैं छोटा सेट नहीं बोलती। सबसेट का मतलब होता है कि जैसे ये जो बी सेट है इसके सारे के सारे एलिमेंट, मतलब मैं कुछ भी लूं बी सेट से, सारे के सारे ए सेट में प्रेजेंट है, तो इसमें सारे के सारी वैल्यू ए सेट में प्रेजेंट है। आ रही है बात समझ? सबसेट क्या होता है कि इस सेट के सारे के सारे एलिमेंट दूसरे सेट में होने चाहिए। तो मैं क्या बोलूंगी, इसको मैथमेटिकली कैसे लिखते हैं कि B is subset of A, ये सिंबल हम यूज करते हैं, ठीक है। तो ये जो सिंबल होता है ना, ये सिंबल आपका होता है सबसेट का, ये सिंबल होता है सबसेट का, ठीक है। तो सबसेट क्या होता है कि इस सेट के सारे के सारे एलिमेंट इस वाले सेट में है, ठीक है, क्लियर। तो एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे ए सेट, इसमें मान लिया वैल्यू है वन टू थ्री, ठीक है। बी मैंने एक और सेट लिया, इसमें वैल्यू है वन टू थ्री फोर, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ, क्या ए सेट के सारे के सारे एलिमेंट बी सेट में प्रेजेंट है? चेक कर लेते हैं। देखो वन, तो वन इधर है, यस। आगे देखो टू, टू इधर है, यस। नेक्स्ट थ्री, थ्री इधर है, यस। तो यानी कि ए सेट में जितने भी है वो सारे के सारे बी सेट में प्रेजेंट है। अब एक्स्ट्रा भी है, एक्स्ट्रा कोई बात नहीं, लेकिन जो भी है वो सारा का सारा उसमें होना चाहिए। क्लियर है सभी को? तो सबसेट क्या होता है? सबसेट होता है कि जो जिसको हम सबसेट बोल रहे हैं उसके सारे के सारे एलिमेंट दूसरे सेट में होने चाहिए, ठीक है। क्लियर है यहां तक सभी को कि इसमें जो भी है वो सारा का सारा दूसरे सेट में होना चाहिए, ठीक है। अब देखो एक और एग्जाम्पल, मान लिया ए सेट मैंने लिया टू फोर सिक्स और बी सेट मैंने ले लिया टू फोर सिक्स। अब मुझे बताओ क्या ए सबसेट है बी का? मैम ये तो इक्वल सेट है। Okay, A equal to B है। लेकिन मेरा क्वेश्चन तो सुनो, मैं आपसे पूछ क्या रही हूं? मैं आपसे पूछ रही हूं क्या ए सेट सबसेट है बी का? मैंने क्या बताया, सबसेट के लिए क्या होना पड़ेगा? ए सेट के सारे एलिमेंट बी सेट में प्रेजेंट होने चाहिए। बस इतनी सी बात है। चेक कर लेते हैं, करते हैं चेक। टू, क्या ये बी सेट में प्रेजेंट है? यस। ओके। फोर, क्या ये दूसरे सेट में प्रेजेंट है? यस। ध्यान से सुनना ये बात। सिक्स, ये दूसरे सेट में प्रेजेंट है? यस। मतलब ए सेट के सारे एलिमेंट बी सेट में प्रेजेंट है। ठीक है, तो यानी कि इसका मतलब क्या है? A is a subset of B. ठीक है, आ रही है बात समझ? तो सबसेट क्या होता है? ये सबसेट का मतलब ये नहीं होता कि उससे छोटा सेट हो, जरूरी नहीं है हर बार छोटा हो, उसके इक्वल भी हो सकता है, लेकिन बस इतनी सी कंडीशन है कि उसके सारे एलिमेंट दूसरे सेट में प्रेजेंट होने चाहिए। ठीक है, तो ये नोटेशन हम यूज करते हैं, एक बार देख लेते हैं इसको। तो अब ये क्लियर हो गई ना बात कि what do you mean by subset. तो सबसेट होता क्या है? तो अगर मैं ले लूं मान लिया ए और बी दो सेट, तो क्या बोलोगे आप? सबसेट किसको बोलेंगे? हम क्या लिखेंगे? A is a subset of B. किस सिचुएशन में बोलेंगे? If every element, every element of set A is also an element of set B. कि सेट ए में जितने भी एलिमेंट है वो एलिमेंट होने चाहिए सेट बी के। ठीक है, तो ये जो साइन है इसको रीड कैसे करते हैं? इसको रीड करने का तरीका है, हम बोलेंगे A is contained in B, A is contained in B. ठीक है, सिंबल किसका है? सबसेट का। ऐसे ही रीड करोगे, ए इज, रीड कैसे करते हैं? A is subset of B, A is subset of B. Read तो ऐसे ही करेंगे, A is a subset of B. और इसका मतलब क्या होता है? A is contained in B, मतलब पूरा का पूरा जो ए सेट है वो किसमें होना चाहिए? बी में। यहां तक ओके है? ठीक है, ध्यान से सुनना आप ये बात। दूसरा है proper subset. Proper subset, proper subset क्या होता है? प्रॉपर सबसेट होता है जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ए सेट लिया वन टू थ्री, बी सेट लिया वन टू थ्री फोर। अब बताओ क्या ए सेट के हर एक एलिमेंट बी सेट में प्रेजेंट है? यस, ये कंडीशन तो ठीक है, लेकिन मैम ये तो सबसेट होता है। हाँ सबसेट होता है। अब मैं बात कर रही हूँ प्रॉपर सबसेट की। प्रॉपर सबसेट का मतलब क्या होता है? प्रॉपर सबसेट का मतलब होता है कि जो ये सेकंड सेट है ना, इसमें कम से कम, यहां मैं बात कर रही हूं एटलीस्ट, वन एलिमेंट, कम से कम एक एलिमेंट ज्यादा होना चाहिए इस सेट से। ठीक है, नहीं आई बात समझ? जैसे ए सेट है वन टू थ्री और बी सेट है वन टू थ्री, तो क्या मैं ये कह सकती हूँ A is a subset of B? ठीक है, तो देखो ए सबसेट है बी का, राइट। यहां मैं बोल सकती हूँ A is a subset of B, लेकिन इसमें मैं नहीं बोल सकती कि ये जो सेकंड एग्जांपल है ना, इसको मैं प्रॉपर सबसेट नहीं बोल सकती। ये सबसेट तो है वन टू थ्री वन टू थ्री, लेकिन ये प्रॉपर सबसेट नहीं है। प्रॉपर के लिए क्या होना पड़ेगा? प्रॉपर के लिए इस सेट में कम से कम एक एलिमेंट जरूर कम होना चाहिए। लेकिन यहाँ देखो, यहाँ भी तीन एलिमेंट है, यहाँ भी तीन एलिमेंट है, ये तो इक्वल हो गई ना, तो इक्वल नहीं हो सकते। तो प्रॉपर का मतलब है कम से कम एक एलिमेंट तो कम हो। आ रही है बात समझ? ठीक है, तो इसके लिए नोटेशन जो यूज करते हैं प्रॉपर सबसेट के लिए, प्रॉपर सबसेट अगर है तो हम क्या नोटेशन यूज करते हैं? A is a subset of B. मतलब जो हम ये इक्वल वाला साइन लगाते थे ना, ये वाला साइन बस हट जाएगा। तो बात समझ आई? प्रॉपर सबसेट का मतलब, प्रॉपर सबसेट का मतलब है कम से कम एक एलिमेंट कम हो। ठीक है, ओके, आगे देखो, ये नोट कर लो। Proper subset, proper subset, proper subset होता है अगर ए और बी दो सेट है तो मैं कब बोलूंगी ए इज प्रॉपर सबसेट। ये जो सिंबल है ये किसका हो गया? प्रॉपर सबसेट का, प्रॉपर सबसेट। तो A is proper subset of B हम कब बोलेंगे? If there is at least one element more than set A. ठीक है, कम से कम एक एलिमेंट ज्यादा हो सेट ए का, किसमें? सेट बी में। ठीक है, कम से कम एक एलिमेंट ज्यादा होना चाहिए। ठीक है, ज्यादा हो कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम एक। अब एक बहुत पॉइंट की बात है, नोट कीजिए। देखो ये तो क्लियर हो गया कि A is a subset of B और A is a proper subset of B। ठीक है, ये नोट कर लेना कि ये हमारा क्या हुआ? सबसेट, और ये हमारा क्या हुआ? प्रॉपर सबसेट। लेकिन जो हम इन जनरल नोटेशन यूज करते हैं सबसेट की, तो A is a subset of B, ये नोटेशन यूज करते हैं, ठीक है। तो अगर आपका कहीं पे सिंबल आता है ना तो इसका मतलब ये बिल्कुल मत लेना कि प्रॉपर सबसेट ही दे रखा है। तो फिर मैम कैसे आइडेंटिफाई करें? देखो, जब आपका बिल्कुल 100% श्योरिटी है कि वो प्रॉपर सबसेट है तो केवल और केवल ये सिंबल लगाना है, ठीक है। उसमें आप, क्योंकि ना सबसेट के लिए आप सिंबल ये भी यूज कर सकते हो और ये भी यूज कर सकते हो, दोनों ही सिंबल यूज किए जाते हैं, ठीक है। लेकिन केवल अगर प्रॉपर सबसेट की बात आती है तो केवल ये सिंबल ही यूज करना है, ठीक। लेकिन अगर उसमें इक्वालिटी भी है तो केवल ये सिंबल ही यूज करना है, उस केस में आपका ये वाला सिंबल नहीं चलेगा। जैसे जो ये एग्जाम्पल था ए वन टू थ्री और बी वन टू थ्री, अब इसमें मुझे शो करना है कि A is a subset of B, क्योंकि सबसेट तो है, तो यहाँ मुझे सबसेट शो करने के लिए इक्वल का साइन लगाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ कंफर्म है कि ये सेट इक्वल सेट भी है, ठीक है, तो वहाँ ये सिंबल काम नहीं देगा। दूसरी बात, अगर मान लिया ए दे रखा है वन टू थ्री और बी दे रखा है वन टू थ्री फोर, यहाँ मुझे बिल्कुल कंफर्म है कि ये इसका प्रॉपर सबसेट है और आपसे पूछ भी रखा है कि प्रॉपर सबसेट है, तो जब तक प्रॉपर सबसेट क्वेश्चन में मेंशन ना हो ना, अब आप इसको ऐसा नहीं लिख सकते, अब सबसेट तो है ही ना, लेकिन आपको कंफर्म पता है कि प्रॉपर है, तो आप ये वाला सिंबल यूज नहीं करेंगे, ठीक है। तो जब आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो तब केवल ये सिंबल प्रॉपर के लिए, जब आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि इक्वालिटी भी है तो केवल ये सिंबल, अदरवाइज इन जनरल हम ये भी सिंबल यूज कर सकते हो, ये सिंबल भी, ठीक है। तो इस चीज का बिल्कुल ध्यान रखना। अभी तो थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा, फर्स्ट फर्स्ट टाइम आपने देखा, पर इसका इतना ज्यादा यूज भी नहीं है कि जितना आपको डर लग रहा है, ठीक है। तो बस इतनी सी बात है। सबसेट क्या होता है कि फर्स्ट सेट के सारे एलिमेंट सेकंड सेट में हो, और प्रॉपर सबसेट क्या होता है कि दूसरे वाले सेट में कम से कम एक एलिमेंट ज्यादा हो, ठीक है। बस इतनी सी बात है। ओके, चलिए आगे देखते हैं कि जैसे मान लिया मैंने एक सेट दिया, ये एक सारे एग्जाम्पल नोट करते जाना। मैंने ए सेट दिया क्या, वन और टू, ठीक है। अब मुझे बताओ कि इसके कौन-कौन से सबसेट हो सकते हैं। केवल सबसेट की बात कर रही हूं मैं, प्रॉपर की बात नहीं कर रही। बताओ कौन-कौन से सबसेट हो सकते हैं। मैम एक तो इसमें आ जाएगा वन, है ना, वन भी तो इसका सबसेट है ना, क्योंकि देखो वन सारे एलिमेंट उस सेट में प्रेजेंट है, ठीक है। अच्छा, क्या टू आ जाएगा क्या? यस, टू भी आ जाएगा। ओके, तो क्या वन टू भी आ जाएगा क्या? हाँ, वन टू भी आ जाएगा। एक वैल्यू रह गई, देखो एक वैल्यू क्या, जब मैंने कुछ भी नहीं लिया तो वो भी तो आएगा ना, ठीक है, इस सेट में से कुछ भी नहीं लिया। तो देखो यहाँ से आपने क्या कंक्लूड किया कि जो एम्प्टी सेट है, बताओ कोई भी सेट दिया उसका सबसेट तो बन ही जाएगा ना एम्प्टी सेट तो, जब कुछ ले ही नहीं रहे तो, तो उससे छोटा सेट ही हुआ ना, ठीक है। इसके सारे के सारे एलिमेंट उसमें प्रेजेंट है ना, अब इसमें कुछ एलिमेंट ही नहीं है तो, तो प्रेजेंट ही है, ठीक। और देखो ये पूरा का पूरा सेट भी आ गया है ना। तो नोट कीजिए दो point. First point, empty set, empty set is subset of every set. Empty set हर एक सेट का सबसेट होता है, ठीक है। दूसरी बात, every set, every set is subset of itself. कोई भी सेट खुद का भी सबसेट होता है। अब जैसे देखो वन टू ये खुद सेट था, तो every set is a subset of itself, वो खुद का भी सबसेट होता है। एंड एम्प्टी सेट, यस आप इसको फाइव भी लिख सकते हो, empty set is subset of every set. Clear है ये सब बात? ओके, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, empty set is a subset of every set and every set is a subset of itself. तो यहाँ तक बात क्लियर है? ओके, चलो एक एग्जांपल करके बताओ मुझे। मैंने एक सेट दिया ए जिसमें वैल्यू है वन टू थ्री, तो बताओ इसमें कौन कौन से आपके सबसेट बनेंगे, बनाओ फटाफट। डन? हाँ, तो देखो फाइव तो मैम सभी का बन जाएगा, ठीक है, वन आ जाएगा, single one, single two, single three, ठीक है। अब देखो यहाँ से शुरुआत करनी है, वन टू दो, पहले लिए वन वन के जितने भी कॉम्बिनेशन थे, अब टू टू के दो दो वैल्यू, वन टू आ जाएगा, वन थ्री आ जाएगा, टू थ्री आ जाएगा और वन टू थ्री, है ना। तो देखो एम्प्टी सेट तो हर एक का सबसेट बन गया और कोई भी सेट खुद का भी सबसेट होता है। क्लियर? ठीक है। अब एक और बात देखो, यहाँ number of element in set A, बताओ फटाफट कितने थे नंबर ऑफ एलिमेंट? टू। यहाँ नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं? थ्री, है ना। लेकिन इसमें बताओ नंबर ऑफ सबसेट कितने बने? फोर। इसमें नंबर ऑफ सबसेट कितने बने? One two three four five six seven eight. कितने बन रहे हैं? एट। तो नोट कीजिए, ये किसी भी सेट के Number of subset, number of subset होते हैं टू की पावर एन, ठीक है। तो देखो जब आपका एन टू था तो देखो टू स्क्वायर किसके इक्वल आया, फोर। जब आपका एन थ्री है तो देखो टू क्यूब कितना आया, एट। क्लियर है ना सभी को कि किसी भी सेट के नंबर ऑफ सबसेट कितने होते हैं, टू की पावर एन। वेरी सिंपल, ठीक है, क्लियर है सभी को। सबसेट क्या होता है, प्रॉपर सबसेट क्या होता है और कितने नंबर ऑफ सबसेट होते हैं। तो बताओ फटाफट सबसेट क्या होता है कि फर्स्ट सेट का हर एक एलिमेंट सेकंड सेट में प्रेजेंट होना चाहिए, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सबसेट। तो वो इक्वल भी हो सकता है, उससे छोटा भी हो सकता है, ठीक है। दूसरा प्रॉपर सबसेट, प्रॉपर सबसेट कब बनेगा, जब वो उससे छोटा ही हो, उसके इक्वल ना हो। इतनी सी बात है कि उसमें कम से कम जो बड़ा सेट है उसमें कम से कम एक एलिमेंट ज्यादा हो। डन, ठीक है। और कितने टोटल नंबर ऑफ सबसेट बनते हैं, टू की पावर एन, ठीक है। तो ये ट्राई करके आना आप। अगर मान लिया मैंने दिया, ये नोट करो, ए कोई भी सेट है जिसमें एलिमेंट है ए बी सी, इसके सबसेट बनाने हैं। दूसरा फाई ए बी फाई और वन ले लो, फाई एंड वन, ठीक है। तो इनके जितने भी सबसेट बन सकते हैं, ठीक, सभी बना के लाने हैं। सिंपल। चलिए आज के लिए इतना ही। Okay, bye, have a nice day.